हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करता हूं काफी अच्छे होंगे। तो दोस्तों SRM Contractors का जो आईपीओ है, इस आईपीओ में अप्लाई करने के लिए आज की तारीख में आखिरी दिन था और आखिरी दिन इस आईपीओ ने जबरदस्त धमाका किया है। मतलब इस आईपीओ पर आखिरी दिन जमकर पैसा बरसा है, लगभग 86 टाइम्स, मतलब छियासी गुना के आसपास ये टोटल सब्सक्राइब हुआ है तीन दिन के अंदर, मतलब जमकर पैसा बरसा है। और मैंने एक गैस लगाया था भाई हंड्रेड टाइम्स, मतलब सौ गुना के आसपास ये सब्सक्राइब हो सकता है। हालांकि थोड़ा नजदीक ही हूं, पर ठीक है, मेरा गैस थोड़ा सा गलत हो गया। काफी लोगों ने अस्सी गुना या छियासी गुना के आसपास लोगों ने सही गैस लगाया था, काफी लोग सही साबित हुए हैं। जो जो लोग सही गैस किया था, जिन जिन लोगों ने, मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। और मेरा गैस थोड़ा बहुत आगे पीछे हो गया, कोई बात नहीं, चलता है। तो छियासी गुना के आसपास ये टोटल सब्सक्राइब हुआ है तीन दिन के अंदर, जबरदस्त पैसा लगा है। लगभग सात हजार आठ सौ नब्बे करोड़ रुपए लगे हैं इस आईपीओ पर टोटल तीन दिन के अंदर, लगभग इतना पैसा लगा है, बढ़िया पैसा लगा है। उसमें से सबसे ज्यादा जो पैसा लगाया है एनआईआई, मतलब नॉन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स ने सबसे ज्यादा पैसा लगाया है बयालीस सौ करोड़ रुपए के आसपास। जनरली कोई भी आईपीओ होता है, मतलब वो लॉन्ग टर्म के लिए अच्छा हो या लिस्टिंग गेन्स के लिए अच्छा हो, तो क्यूआईबी ज्यादातर पैसा ज्यादा लगाते हैं। पर इस आईपीओ के अंदर मैंने देखा कि रिटेल पोर्शन ने भी ज्यादा पैसा लगाया है और एनआईआई पोर्शन ने भी ज्यादा पैसा लगाया है क्यूआईबी से। क्यूआईबी पोर्शन उनसाठ गुना के आसपास सब्सक्राइब हुआ है, करीब करीब पंद्रह सौ करोड़ रुपए के आसपास लगे हैं क्यूआईबी के द्वारा। और एनआईआई पोर्शन लगभग दो सौ पंद्रह गुना के आसपास सब्सक्राइब हुआ है, एनआईआई पोर्शन के द्वारा बयालीस सौ करोड़ रुपए के आसपास लगे हैं। रिटेल पोर्शन छियालीस पॉइंट संतानवे गुना सब्सक्राइब हुआ है, लगभग रिटेल पोर्शन के द्वारा इक्कीस सौ करोड़ रुपए लगे हैं। तो जो अभी देखें, अगर सबसे ज्यादा जो पैसा लगा है क्यूआईबीज ने कम लगाया है, एनआईआई और रिटेल पोर्शन ने ज्यादा पैसा लगाया है, सबसे ज्यादा एनआईआई पोर्शन के द्वारा पैसा लगा है। ठीक है, अच्छी बात है, लिस्टिंग गेन्स अच्छा मिलने की संभावनाएं नजर आ रही है। अब दोस्तों किन किन लोगों ने इस आईपीओ में अप्लाई किया है, कितने कितने लॉट किए हैं, मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। पर्सनली मैंने दो लॉट इस आईपीओ में रिटेल कैटेगरी के अंदर अप्लाई किए, ज्यादा मैं खास इंटरेस्टेड नहीं था, ठीक ठाक मतलब लग रहा था मुझे आईपीओ, तो मैंने दो लॉट रिटेल कैटेगरी के अंदर अप्लाई किया। आपने कितने किए कमेंट करके बता दीजिएगा। अब दोस्तों इस आईपीओ में हमारे अलॉटमेंट के चांसेस कितने हैं और इस आईपीओ का Allotment Status हमें कब और कहां चेक करना है वो भी हम जान लेते हैं। तो देखिए दोस्तों, रिटेल पोर्शन लगभग छियालीस गुना के आसपास सब्सक्राइब हुआ है। इस आईपीओ के अंदर जो हमारे रिटेल कैटेगरी के अंदर अलॉटमेंट के चांसेस है दो से ढाई परसेंट, मतलब सौ में से दो ढाई लोगों को इसका अलॉटमेंट मिल सकता है। मतलब चांसेस कम है, बट अदर पोर्शन से कंपेयर करें तो ठीक चांसेस है। पर देखा जाए छोटा इश्यू साइज है, इस हिसाब से दो ढाई परसेंट बहुत कम, वैसे सबके चांसेस कम ही बनेंगे। तो रिटेल पोर्शन के अंदर दो से ढाई परसेंट चांसेस है सौ में से दो ढाई लोगों को। फिर बिग एचएनआई कैटेगरी के अंदर लगभग दो से ढाई परसेंट के चांसेस है, बिग एचएनआई कैटेगरी के अंदर लगभग बराबर है।
और स्मॉल एचएनआई कैटेगरी के अंदर अगर बात करें, मतलब दो लाख से ऊपर की एप्लीकेशन लगाई तो उसके अंदर आधा परसेंट ही चांसेस है। आधा परसेंट मतलब दो सौ में से एक को इसका अलॉटमेंट मिलेगा, मतलब स्मॉल एचएनआई कैटेगरी के अंदर बहुत कम चांसेस नजर आ रहे हैं। तो ओवरऑल देखिए सब्सक्रिप्शन ठीक है, अलॉटमेंट के चांसेस भी ठीक नजर आ रहे हैं। आप लोगों मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा कि आपने कितने कितने लॉट कौन कौन सी कैटेगरी में अप्लाई किए हैं। फिर दोस्तों इसका जो अलॉटमेंट आएगा वो आएगा एक अप्रैल को, क्योंकि कल की तारीख में गुड फ्राइडे की छुट्टी है, फिर सैटरडे संडे आ जाएंगे, तो इस तरह से अभी छुट्टियां हैं। तो एक अप्रैल को सीधा हमें इसका Allotment Status देखने को मिल जाएगा बिग शेयर की वेबसाइट पर। इसका जो रजिस्ट्रार है बिग शेयर, उसकी वेबसाइट पर हमें इसका Allotment Status एक अप्रैल को देखने को मिल जाएगा। तो ये भी चीज़ क्लियर होगी, Allotment Chances, Allotment कब और कहाँ चेक करना है, सारी चीज़ें क्लियर है। और वैसे मैं Telegram, Instagram और सब जगह जानकारी वगैरह देता रहता हूँ, इसीलिए Telegram, Instagram और फ्री में डीमेट अकाउंट सबकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर मिल जाएगी। जिन लोगों के पास डीमेट अकाउंट नहीं है, खुलवाना चाहते हैं तो उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर है। और इसकी जो जीएमपी चल रही है सौ रुपये पर शेयर, सत्तर शेयर्स का लॉट है, सात हज़ार रुपये जैसा एक लॉट पर आज की तारीख में फायदा देखने को मिल रहा है। परसेंटेज वाइज फोर्टी सेवन मतलब सैंतालीस परसेंट जैसा ग्रे मार्केट का प्रीमियम है। डिमांड अभी ठीक चल रही है इस आईपीओ की, उम्मीद है कि इसके आसपास बरकरार रहनी चाहिए। फिर दोस्तों Bharti Hexacom का आईपीओ जो कि तीन अप्रैल को ओपन होने वाला है, इसके रिव्यू का वीडियो कल तक आपको मिल जाएगा। पांच परसेंट के आसपास जीएमपी चल रही है, तीस रुपए पर शेयर, छब्बीस शेयर्स का लॉट है, सात सौ अस्सी रुपए जैसा हमें एक लॉट पर आज की तारीख में फायदा देखने को मिल रहा है। परसेंटेज वाइज सिर्फ पांच परसेंट जैसा ग्रे मार्केट का प्रीमियम है, डिमांड बहुत कम चल रही है इस आईपीओ की। फिर दोस्तों Upcoming IPO कौन कौन से हो सकते हैं दो हज़ार चौबीस के अंदर जिसका सभी को इंतजार है। मतलब अभी तक अनाउंसमेंट नहीं हुई है, पर काफ़ी टाइम से, मतलब पिछले दो तीन साल से इनका वेट चल रहा है। और ऐसे धमाकेदार आईपीओ कौन कौन से हो सकते हैं, तो जिसके अंदर ओयो का आईपीओ, ये भी वेटिंग के अंदर चल रहा है। ओयो का आईपीओ जल्दी हमें देखने को, ओपन होते हुए देखने को मिल सकता है। फिर फर्स्ट क्राई का आईपीओ, फर्स्ट क्राई ये ब्रांड है, बच्चों के रिलेटेड खिलौने हैं और उसके अलावा कपड़े वगैरह हैं, वो सेल करती है, तो इसका भी आईपीओ हमें जल्दी ही देखने को मिल सकता है। मतलब हो सकता है इस साल दो हज़ार चौबीस में ये आईपीओ हमें देखने को मिले और काफ़ी चर्चित ब्रांड है। फिर इसके अलावा Digit Insurance है, तो ये भी इंश्योरेंस से रिलेटेड सेल करती है, तो उसका भी आईपीओ हमें जल्दी होते ओपन ओपन होते हुए देखने को मिल सकता है दो हज़ार चौबीस के अंदर। फिर ओला का आईपीओ है, वो भी मतलब लाइन के अंदर है, ओला इलेक्ट्रिक, तो ये भी ओपन होते हुए हमें देखने को मिल सकता है। फिर उसके अलावा दोस्तों एक सबसे बढ़िया आईपीओ एनएसडीएल का आईपीओ, ये हो सकता है दो हज़ार चौबीस में हमें ओपन होते हुए देखने को मिले। पिछले साल भी इंतजार था कि पिछले साल ओपन हो जाएगा, पर पिछले साल ओपन नहीं हुआ, तो हो सकता है एनएसडीएल का आईपीओ इस साल ओपन हो सकता है। और ये सबसे बड़ी आईपीओ मुझे लग रहा है, फाइनेंशियली फंडामेंटली देखें और लॉन्ग टर्म के हिसाब से देखें तो एनएसडीएल काफ़ी बढ़िया कंपनी नजर आ रही है। ये आईपीओ जल्दी ओपन होते हुए हमें देखने को मिल जाएगा दो हज़ार चौबीस के अंदर। बाकी डेट्स वगैरह अनाउंस होगी तो मैं आपको जानकारी दे दूंगा, अभी इसकी डेट्स वगैरह अनाउंस नहीं हुई है। तो ये Upcoming IPO जो हो सकते हैं उनमें से सबसे अच्छा आईपीओ मुझे एनएसडीएल नजर आ रहा है।
तो ये हो गए मेन लाइन आईपीओ के अपडेट्स। अब दोस्तों बात करें Sme ipo के अंदर टेक इन्फोसेक, इसकी डिमांड सबसे ज़्यादा चल रही है, बाकी किसी भी Sme ipo की डिमांड ज़्यादा नहीं है। और देखो दोस्तों, जीएमपी के भरोसे ना रहें, किसी भी आईपीओ या Sme ipo में अप्लाई करने का कोई भी मेरी तरफ से डिसीजन नहीं है। जो भी आप डिसीजन बनाएं अपनी रिस्क और अपना एनालिसिस लगा के बनाएं। तो ये थे सारे आज के अपडेट्स। उम्मीद करता हूँ हमारा वीडियो, हमारी जानकारी आपको काफ़ी पसंद आई होगी और हेल्पफुल रही होगी। हेल्पफुल रही है तो वीडियो को एक लाइक जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो के अंदर। Telegram, Instagram और Free में डीमैट अकाउंट सबके लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर है।